भगत सिंग, सुखदेव और राजगुरू को फासी लगाने की इतनी जल्दी तो अंग्रेजों को भी नहीं थी, जितनी की गांधी और नहरू को थी, क्यूंकि भगत सिंग तेजी से भारत के लोगों के बीच लोग प्रिय हो रहे थे, जो की गांधी और नहरू को बिलकुल प्रास नहीं आ रहा था, यही कारण था कि वो चाहते थे कि जल्द से जल्द भगत सिंग को फासी दे दी जाए, ये बात स्वयम अर्विन ने कही थी, इसके अतिरिक्ट लाहॉल जेल के जेलर ने स्वयम गांधी को पत्र लिखकर पूछा था कि इन लड़कों को फासी देन था कि गांधी और नहरू में से किसी ने भगत सिंग, राजगुरू और सुखनेव को छोड़ाने के बारे में चल्चा तक नहीं की, अर्विन ने अपने दोस्तों से कहा कि हम ये मान कर चल रहे थे कि गांधी और नहरू भगत सिंग की रिहाई के लिए अड़ जाएंगे औ और हम उनकी ये बात मान लेंगे बनारस हिंदू विश्वे विद्याले के संस्थापक पंडित मदन मोहन मालविय जी ने 14 फरवरी 1931 को लॉर्ड अर्विन के सामने भगत सिंग, राजगुरू और सुखनेव की फांसी रोखने के लिए मर्सी पेटिशन दायर की थी ताकि उन्हें फांसी न दी जाए और कुछ सजा भी कम की जाए लॉर्ड अर्विन ने तब मालविय जी से कहा कि आप कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष हैं, इसलिए आपको इस पेटिशन के साथ नहरू, गांधी और कॉंग्रेस के कम से कम 20 अन्य सदस्यों के पत्र भी लाने ह कारण ही कॉंग्रेस के अन्यनेताओं ने भी अपनी सहमती नहीं दी, रिटायर होने के बाद लॉर्ड अर्विन ने स्वयम लंदन में कहा था कि यदि नहरू और गांधी एक बार भी भगत सिंग की फांसी रुखवानी की अपील करते तो हम निश्चित ही उनकी फांसी कर देते लेकिन पता नहीं क्यों मुझे ऐसा महसूस हुआ कि गांधी और नहरू को इस बात की हमसे भी ज्यादा जल्दी थी कि भगत सिंग को फांसी दी जाए